दोस्तों, स्वागत है आपका GYANOLOGY की एक और मज़ेदार वीडियो में, जिसमें आज हम जानेंगे TATA MOTORS के कमबैक की कहानी, क्योंकि 2016 के समय में TATA MOTORS के पास इंडियन कार मार्केट में 4.6 परसेंट शेयर्स थे, यानी कि भारत में हर 100 में से करीब करीब सिर्फ साढ़े चार गाड़ियां ही TATA MOTORS की होती थी। और इसके बाद साल 2020 में यही शेयर 4.8 परसेंट का हो गया, यानी कि चार सालों में TATA MOTORS ने सिर्फ 0.2 परसेंट की ग्रोथ की। लेकिन उसके अगले साल यानी कि साल 2021 में TATA MOTORS ने कुछ ऐसे डिसीजंस लिए जिससे कि इंडियन कार मार्केट में TATA MOTORS की हिस्सेदारी 8.2 परसेंट की हो गई, यानी कि पिछले साल से लगभग डबल हो गई। तो आज की इस वीडियो में हम इसी चीज़ को जानेंगे कि आखिरकार TATA MOTORS ने ऐसे क्या डिसीजंस लिए जिस वजह से आज वो इंडिया के थर्ड सबसे बड़े कार मेकर बन चुके हैं, मारुति सुजुकी और Hyundai के बाद। और ये सारी चीज़ें हमारे लिए इसीलिए भी जानना ज़रूरी है ताकि हम इन सारी चीज़ों से सीख कर अपने जीवन में अप्लाई करके आगे बढ़ सकें। तो फिर आज की इस इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को जल्दी से लाइक करके हमारे चैनल GYANOLOGY को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर कर लिया है तो फिर इसे अपना ही चैनल समझिएगा। तो फिर चलिए दोस्तों, जल्दी से वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
I just wanna go, go, go to the deep end.
दोस्तों, TATA MOTORS की शुरुआत 1945 में की गई थी और उस समय इसका नाम टेल्को यानी कि Tata engineering and locomotive company था, क्योंकि पहले ये कंपनी लोकोमोटिव यानी कि ट्रेन्स के इंजन को बनाया करती थी। और उस समय टाटा ग्रुप के चेयरमैन जे आर डी टाटा थे और इस कंपनी ने अपनी पहली कमर्शियल व्हीकल 1954 में डेलमर बेंज एजी के साथ कोलेबोरेशन में मिलकर बनाई थी और ये कोलेबोरेशन 1969 में ख़त्म हो गई। और फिर साल 1988 में TATA MOTORS ने पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट में एंटर किया और टाटा मोबाइल को लॉन्च किया और उसके बाद 1991 में TATA MOTORS ने टाटा सिएरा को लॉन्च किया और उसके सात साल बाद TATA MOTORS ने पहली fully indigenous Indian passenger car बनाई, यानी कि एक ऐसी कार जो कि पूरी तरह से भारत में बनाई गई थी, जो कि थी टाटा इंडिका। और फिर साल 2004 में TATA MOTORS ने डेवू कमर्शियल व्हीकल्स कंपनी, जो कि एक ट्रक बनाने वाली साउथ कोरियन कंपनी है, उसे खरीद लिया। और फिर साल 2008 में TATA MOTORS ने फोर्ड से जैगवार और लैंड रोवर को भी खरीद लिया। और फिर उसी साल TATA MOTORS ने दुनिया की सबसे अफोर्डेबल कार यानी कि टाटा नैनो को इंडियन कार मार्केट में लॉन्च किया था। लेकिन इतनी अफोर्डेबल होने की वजह से Tata Nano Indian car market में बुरी तरह से फेल हो गई और उसके बाद धीरे-धीरे TATA MOTORS की गाड़ियों में कुछ-कुछ प्रॉब्लम्स आने लगे, जिससे लोगों का TATA MOTORS की गाड़ियों से विश्वास उठ गया और इसके साथ ही लोग फॉरेन कंपनीज की कार को लेना पसंद करने लगे, जिस वजह से इंडियन कार मार्केट में TATA MOTORS की हिस्सेदारी दिन ब दिन गिरते गई। और ये सब देखते हुए TATA MOTORS ने अपनी सभी पुरानी गाड़ियों को डिसकंटिन्यू किया और अपनी बहुत सारी नई गाड़ियों को लॉन्च किया, जिसे लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया। और कोरोना के समय लोग अपने देश की चीज़ों को खरीदना ज़्यादा सही समझ रहे थे और आजकल कार लेते समय तो लोगों की फर्स्ट प्रायोरिटी सेफ्टी हो गई है और टाटा पंच तो इंडिया की सेकेंड सेफेस्ट कार भी है और लगभग टाटा की सभी गाड़ियों ने ग्लोबल एनकैप जो कि गाड़ियों की सेफ्टी मेजर करता है, उसमें five out of five star score किए हैं। और शायद इस वजह से भी लोग TATA MOTORS की गाड़ियों की तरफ़ रुख कर रहे हैं। और टाटा नेक्सॉन तो आज के समय में इंडिया की सबसे ज़्यादा बिकने वाली एसयूवी बन चुकी है। और साथ ही साथ आने वाला समय जो कि इलेक्ट्रिक कार्स का होने वाला है, उसमें भी TATA MOTORS ने अपने पैर जमा के रखे हैं, क्योंकि आज के समय में इंडिया में इलेक्ट्रिक कार मार्केट में TATA MOTORS की हिस्सेदारी 82 परसेंट की है, यानी कि हर सौ में से 82 इलेक्ट्रिक कार्स TATA MOTORS की हैं। और इस चीज़ से आने वाले समय में TATA MOTORS को ग्रो करने में भी काफ़ी हेल्प मिलेगी। और ये सारे डिसीजंस TATA MOTORS के करंट चेयरमैन एन चंद्रशेखरन ने लिए हैं और इनके द्वारा लिए गए डिसीजंस की वजह से TATA MOTORS ने पिछले कुछ सालों में काफ़ी अच्छा COMEBACK किया है। तो आपको TATA MOTORS की गाड़ियाँ कैसी लगती हैं, हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। और साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फिर तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव टॉपिक के साथ।